आप सभी छात्रों का स्वागत है। तो छात्रों, आज की इस वीडियो में हम आप सभी छात्रों को 6 नवंबर से 15 नवंबर के बीच होने वाले एक बेहद ही बेस्ट और अमेजिंग स्कॉलरशिप टेस्ट के बारे में बताने वाले हैं, जिसमें आपको आकर्षक रिवॉर्ड और आकर्षक इनाम मिलने वाले हैं। तो छात्रों, इस स्कॉलरशिप टेस्ट की बात करें तो ये आपको बायजूस से जुड़ा हुआ आकाश इंस्टीट्यूट, जो कि जी और नीट जैसे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी के लिए फेमस है, वो ले रहा है। छात्रों, ये जो टेस्ट है बिल्कुल ही फ्री होने वाला है, बिल्कुल जीरो एग्जामिनेशन फ़ी से होने वाला है। इस टेस्ट को देने के लिए आपको बिल्कुल भी फीस देने की ज़रूरत नहीं है। और साथ ही बात करें एग्ज़ाम में रिवार्ड की, तो जो भी छात्र इस Scholarship Exam में टॉप फाइव में आने वाले हैं, उन छात्रों को डेफिनेटली बिल्कुल सौ प्रतिशत फ्री NASA की ट्रिप मिलने वाली है। साथ ही अन्य छात्रों को, अन्य सभी छात्रों को सौ प्रतिशत अप टू हंड्रेड परसेंट scholarship, और इतना ही नहीं, टॉप हंड्रेड में आने वाले बच्चों को आकर्षक कैश रिवार्ड भी मिलने वाले हैं। अभी छात्रों, इसके बारे में और आपको डिटेल देते हैं। तो पहला जो स्कॉलरशिप टेस्ट जो है बिल्कुल ही जीरो फीस में होने वाला है। और साथ ही साथ ये जो एग्ज़ाम है छात्रों, क्लास सेवन्थ, जितने भी आपके class seventh to class twelfth के स्टूडेंट हैं, है ना, class seventh to class twelfth के स्टूडेंट हैं, वो सभी दे सकते हैं। और यहाँ तक ट्वेल्थ पास स्टूडेंट जो हैं वो भी इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं, ठीक है। इसके साथ साथ छात्रों, आपको बताया कि NASA की ट्रिप मिलेगी, अप टू हंड्रेड परसेंट scholarship मिलेगी इस टेस्ट को देने वाले छात्रों को। कैश रिवार्ड है बहुत ज़्यादा और बहुत अच्छे, और साथ ही साथ आपको ऑल इंडिया रैंक भी दी जाएगी। छात्रों, इसके साथ साथ हम बताएं आपको तो इस इसमें देखो आपके पैंतीस एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन रहेंगे। ये जो आपका स्कॉलरशिप टेस्ट रहेगा छात्रों, इसमें पैंतीस एमसीक्यू क्वेश्चन रहेंगे। एग्ज़ाम आपका बात करें तो ऑनलाइन भी होगा और प्लस ऑफलाइन भी होगा, ठीक है। ऑनलाइन एग्ज़ाम जो है वो पाँच से तेरह नवंबर तक होगा, और जो ऑफलाइन एग्ज़ाम है वो आपका पाँच और तेरह नवंबर इन दो डेट पे होगा। आप चाहो तो एग्ज़ाम ऑनलाइन भी दे सकते हो और एग्ज़ाम को ऑफलाइन भी दे सकते हो, ठीक है। एग्ज़ाम की बात करें तो एग्ज़ाम आपने देख लिया कब से है, पंद्रह से तेरह तारीख ऑनलाइन, और ऑफलाइन है कब से, पाँच तारीख से तेरह नवंबर तक। अभी बात करें कि एग्ज़ाम के लिए रजिस्ट्रेशन कैसे करना है और इसकी लास्ट डेट क्या है, तो छात्रों ये जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम है, Scholarship Exam है, इस एग्ज़ाम के लिए रजिस्ट्रेशन की जो लास्ट डेट है वो तेरह अक्टूबर है, मतलब इसी महीने की आखिरी डेट तीस अक्टूबर, तीस अक्टूबर है, ठीक है। तो तीस अक्टूबर तक आप सभी को इसमें रजिस्ट्रेशन कर लेना है।
अभी बात करें रजिस्ट्रेशन करना कैसा है, तो आपको सिंपली से आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिलेगी जिसमें बिटली यूनिक बॉय करके लिखा होगा, आपको उस पर क्लिक करना है। आगे का प्रोसीजर बताने से पहले हम छात्रों आपको बता दें कि जो स्कॉलरशिप टेस्ट है आप सभी को देना है, क्योंकि पता नहीं किसका लक अच्छा हो, क्योंकि आपकी सिलेबस से ही आप जिस भी क्लास को सिलेक्ट करोगे, आप जिस भी क्लास के होगे उस क्लास के ही क्वेश्चन आंसर आएंगे। तो जिसका भी अच्छा भाग्य होगा, जो भी अच्छा पढ़ता होगा या अच्छे पढ़े होंगे ना भी पढ़े होंगे, यदि आपका लक होगा तो इसमें आप बहुत अच्छी रैंक ला सकते हो और रिवार्ड भी जीत सकते हो। तो छात्रों आप सभी को रजिस्टर करना है और प्लस इसमें एग्ज़ाम भी देना है। तो देखते हैं आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। तो छात्रों जैसे ही आप डिस्क्रिप्शन में रखी हुई बिटली यूनिक बॉय लिंक को क्लिक करोगे, आपके सामने इस टाइप से आकाश बायजूस का फ्रंट पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा मोबाइल नंबर का। इसमें छात्रों सिंपली जो भी आपका मोबाइल नंबर हो यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर पर डाल देना है और इसके बाद जो गेट ओटीपी है, गेट ओटीपी पे क्लिक करके आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, उसे यहाँ पर फिल करना है और वेरीफाई ओटीपी कर देना है। तो ओटीपी वेरीफाई करने के बाद आपके सामने इस टाइप से फिर सेकेंड ऑप्शन ओपन होगा जो कि होगा सबमिट your details. यहाँ पर सिंपली आपको अपना नाम डालना है, इसके नीचे अपने फादर का नाम डालना है या फिर अन्य मदर का नाम भी डाल सकते हो आप, है ना। इसके बाद है ईमेल आईडी, तो जो भी आपकी ईमेल आईडी हो यहाँ पर डाल देना है। यहाँ पर आपको बिल्कुल करेक्ट जो भी आपकी करेक्ट डेट ऑफ बर्थ हो वो डाल देना है। इसके बाद जिस भी क्लास में आप हो, सेवन्थ हो, एट्थ हो, नाइन्थ हो, टेंथ हो या फिर ट्वेल्थ पास आउट हो, है ना, उस प्रकार से आपको यहाँ पर टिक कर देना है। अपना स्टेट सेलेक्ट करना है, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश, एमपी, और उसके बाद सेंटर। देखो ऑनलाइन एग्ज़ाम में सेंटर, तो यहाँ पर आपका सेंटर आपके करीबी डिटेल के लिए है कि आपके करीब में कहाँ पर है। तो जहाँ भी आपके करीब में आकाश का इंस्टीट्यूट हो, जो भी आपके करीब में सिटी हो, उसे यहाँ पर आप सिलेक्ट कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर से आपको सिलेक्ट एग्ज़ाम डेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो छात्रों सबमिट योर डिटेल्स का फॉर्म भरने के बाद आप यहाँ पर सिलेक्ट एग्ज़ाम डेट वाले ऑप्शन पे आओगे। यहाँ पर आने के बाद आपको सिंपली सिलेक्ट पे अपना जिस भी डेट को आप एग्ज़ाम देना चाहते हो उसे सिलेक्ट कर सकते हो, है ना। तो यहाँ पर आप पाँच या छः कोई भी एक टिक कर दीजिएगा। मैं यहाँ पर देखो पाँच टिक कर देता हूँ। इसके बाद करेंट स्टेट, सिटी स्टेट जहाँ पर भी आप रहते हो, सिटी और स्टेट को आपको सिलेक्ट करना है। और उसके बाद जो आपका नीचे वाला स्कूल नेम है, आपको यहाँ पर स्कूल नेम डाल के कंप्लीट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद छात्रों आपके सामने एक रोल नंबर आएगा, ठीक है। रोल नंबर करने के बाद आपको सीधे आप इस पेज पे आ जाओगे और यहाँ पर आपको कुछ टेस्ट की लिंक मिलेगी जिससे आप तैयारी कर सकते हो। और जैसे ही जिस डेट को आप सिलेक्ट करोगे, जैसे मान लो आपने छः डेट को सिलेक्ट किया, तो यहाँ पर आप सिंपली अपने रोल नंबर और आ, अपने रोल नंबर को डाल के और डेट ऑफ बर्थ को डाल के यहाँ पर से लॉगिन कर सकते हो। और डैशबोर्ड पे ही जब आप लॉगिन करोगे यहाँ पर, है ना, यहाँ पर लॉगिन का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पर आपको अपने टेस्ट की जो लिंक है मिल जाएगी। ठीक है, टेस्ट की लिंक मिल जाएगी ऐसे ही डैशबोर्ड पे, और आप सिंपली यहाँ पर से टेस्ट दे पाओगे अपना। तो टेस्ट देना बिल्कुल मत भूलना छात्रों, रजिस्ट्रेशन तो कर ही लेना, प्लस टेस्ट भी दे देना।